हेलो एसके फैमिली, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सभी लोग? आप सभी का फिर से स्वागत है आपके अपने SK_CHEF'S_KITCHEN में। आज हम बनाने जा रहे हैं gajar ka halwa, जो खाने में बहुत ही यम्मी होता है और साथ ही साथ बहुत टेस्टी होता है। gajar ka halwa बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट्स लगेंगे मैं भी आपको दिखाता हूँ। हमने यहाँ पे एक किलो गाजर लिया है, जिसे हमने अच्छे से खीस लिया है। आप देख सकते हो, इस तरीके से हमें गाजर को अच्छे से खीस लेना है। और हमने यहाँ पे पौना लीटर दूध लिया है, जिसे हमने अभी तक का जोश नहीं लिया है, जो कि कच्चा है। इसमें हम कच्चा दूध ही डालेंगे, मैं आपको आगे दिखाता हूँ। और हमने इसमें पाव किलो शक्कर लिया है, आप चाहे तो अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। और हमने इसमें सौ ग्राम खोआ लिया है, जिसे हम मावा भी बोलते हैं। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो ले सकते हो, चाहे तो नहीं भी ले सकते हो। अगर आपने ये लिया तो इसकी वजह से उसमें टेस्ट ज़्यादा बढ़ जाएगा। अभी हमने यहाँ पे कढ़ाई ले लिया है, जिसमें हम सबसे पहले गाजर को ऐड कर लेंगे। इसमें हम पूरा गाजर ऐड कर लेंगे। अभी हम इसमें दूध ऐड कर लेंगे। इसमें हमने पूरा दूध भी ऐड कर लिया है, आप देख सकते हो। अभी हम इसे गैस पर पकने के लिए रख देंगे। जो बाकी की जो इंग्रेडिएंट्स है वो उसमें हम बाद में ऐड करेंगे, आपको दिखाता हूँ मैं। चलिए जब तक हम इसे पकने के लिए रख देते हैं। अभी हमने इसे गैस पर रख दिया है इसे पकने के लिए। इसे हम फास्ट फ्लेम पर फिलहाल थोड़ा टाइम पकाएंगे, जब तक का इसका जो दूध है वो अच्छे से सूख ना जाए। जैसे इसका दूध सूखेगा हम इसका फ्लेम स्लो कर देंगे। और जो बाकी की चीज़ें ऐड करने के मैं आपको बताता हूँ। और इसे हम कंटिन्यूसली हिलाते रहेंगे, इसे अच्छे से मिक्स करते रहेंगे, क्योंकि ये नीचे जले ना इसके लिए। अभी आप ये देख सकते हो दूध को भी अच्छे से जोश आने लग चुका है, यानी कि दूध अच्छे से पक चुका है। अभी इसमें हम लोग शक्कर ऐड कर लेंगे, मैं आपको दिखाता हूँ। अभी हम इसमें शक्कर ऐड कर लेंगे और इसे हम अभी मिक्स कर लेंगे। अभी इसे हमें कंटिन्यूसली अच्छे से मिक्स करते रहना है, आप देख सकते हो। इसी तरीके से हमें इसे अच्छे से मिक्स करते ही रहना है। अभी आप ये देख सकते हो इसे अच्छे से जोश आना शुरू हो गया है, अच्छे से जोश आ चुका है, यानी कि अभी इसमें हम थोड़ी सी इलायची पाउडर ऐड कर लेंगे। ये जब डालेंगे तो इसमें और अच्छी खुशबू ऐड हो जाएंगी। और इसे हम अभी अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अभी आप ये देख सकते हो, ये लगभग सिक्सटी परसेंट दूध जो है इसका सूख चुका है। अभी फोर्टी परसेंट दूध बाकी है। अभी इसमें हम लोग मावा ऐड कर लेंगे। इसमें हम अच्छे से मावा ऐड कर लेंगे। अभी हम इसमें घी ऐड कर लेंगे। इसमें हम तीन चम्मच घी ऐड करेंगे, तीन बड़ी चम्मच। आप देख सकते हो, इस तरीके से हम इसमें तीन चम्मच ऐड कर लेंगे और इसे हम अभी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, अभी कितना लगभग सूख चुका है, अभी और थोड़ा होना बाकी है। अभी इसमें हम लोग थोड़ा सा ड्राई फ्रूट ऐड कर लेंगे। सबसे पहले हम किशमिश ऐड कर लेते हैं। अभी हम बाकी के जो ड्राई फ्रूट्स है वो सब ऐड कर लेंगे। ड्राई फ्रूट आप अपने हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हो, कम ज़्यादा जो आप लोग को ड्राई फ्रूट पसंद है वो सब इसमें ऐड कर सकते हो। और इसे हम अभी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप में से किस किस को gajar ka halwa पसंद है वो कमेंट करके हमें बताइए। ये देखिए, इसका जो दूध है वो अभी एकदम अच्छे से सूख चुका है। अभी भी इसे होना थोड़ा बाकी है। ये जब तक का पूरी तरीके से रेडी नहीं हो जाता, जब तक का इसे हमें अच्छे से मिक्स करते रहना है कंटिन्यूसली और इसे कंटिन्यूसली हिलाते रहना है अच्छे से। ये देखिए, अभी पूरा gajar ka halwa अच्छे से बन के रेडी हो गया है। अभी इसका हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए, इसकी फैमिली gajar ka halwa पूरी तरीके से बनकर रेडी हो चुका है। आप इसे घर में बनाइए, टेस्ट कीजिए और हमें कमेंट करके बताइए आप लोग कैसा लगा। और आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। जब तक के लिए बाय। आपसे हम मिलते हैं नई वीडियो के साथ बहुत जल्द। Thanks for watching this video. जल्दी से जाइए और अपने घरों में जाके gajar ka halwa बना लीजिए।